इस वक्त बिहार से एक बहुत बड़ी ख़बड सामने आ रही है बिहार पुलीस के ADG नयर हसने एंक खान्य बिहार के सारे प्रधान सचीव और सचीव को एक पत्र जारी किया है पत्र में क्या लिखा गया है हैं उसे के बारे में चड़चा करेंगे पत्र में सारे सचीव और प्रधान सचीव से आगरह किया गया है कि अगर सोशल मीडिया यानि की इंटरनेट पर किसी नेता, विधायक, मंत्री या किसी भी अन्य इंपोर्टन राजनीता के खिलाफ कोई व्यक्ति या कोई संगठन अगर अभद्र टिपनी करता है तो उसके ख प्रधान सचीव से आगरह भी किया गया है कि उनके संग्यान में अगर ऐसा कोई मामला आता है जहां किसी राजनीता के खिलाफ कोई व्यक्तिया कोई संगठन अगर अभद्र टिपनी कर रहा है तो साइबर सेल को इसके बारे में तुरन जानकारी दी जाए इसी के बाद उस साइबर क्राइम के लॉज के तहट कारवाही की जा सकती है और तो और उसके खिलाफ एक सिवल सूट भी दाखिल किया जा सकता है अब देखें इस चीज को सोचने वाले बहुत से पहलू है पहली चीज तो यह कि एक तरीकी से शायद यह सही भी है क्यूंकि बीदे कुछ दि अबहद्र चीजें सोचल मीडिया पर शेयर की जा रही थी तो ऐसी में पुलीस का इन सारी चीजों पर नजर रखना ठीक भी है लेकिन इसका एक और पहलू यह है कि यह कौन तय करेगा कि क्या अबहद्र टिपनी है और क्या एक इंसान बस अपने मन की बात कह रहा है कौन य ऐसी में बहुत बड़ा चिंता कभिशा यह है कि कहीं ऐसा ना हो कि ऐसा कोई नियम लागू होने के बाद सारे के सहर राजनीतिक दल यहां इस चीज को एक दूसरे के खिलाफ इस्तमाल करना शुरू कर दे क्योंकि यहां हमारे नेताओं को एक खास आदत है एक दूसरे के ऊ जून-डून कर एक दूसरे की टांग इस चीज में खीशने लगे यह भी मुम्किन है कि इस नए नियम से freedom of speech में भी कोई फरक पड़ेगा कि ऐसा हो जाएगा कि कोई इंसान आराम से social media पर अपने विचार भी विप नहीं कर पाएगा क्या हम यह देखेंगे कि निपीश कु पत्र में ADG ने सचीव और प्रधांस चीवों से यह भी गुजारिश किया है कि अगर उनके संग्यान में ऐसा कोई मामला आए तो उसे साइबर सेल तक खुद पहुंचाए अब देखना यह है कि इस नए नियम से social media में क्या हम कोई नया पार्टिन देखेंगे और क्या social media प देख रहे हैं जंता जंक्षिन